असलाम वालेकुम वराख लाही बरकाता है। उम्मेद हैं आप में सब खेर से होंगे। मैं भी अलहम्दुलिल्ला अल्ला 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 शुकार ऐसा नहीं करें से। अज़ते करें सब्सक्राइब करें से लिए और मेरी वीडियो और स्य पुरिया दिखी है। बहुत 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 बेहतरीन वीडियो है। और अब्लेपना ज़ो हुए। और काइसे लोग तहुन अच्छे या बुरे थे अल्शुन है। और यह कितने ताकष वरते कितने पहर मांग ते कितने शक्तिशाली थे और इन्हें अपनी हिकुमत कितने सो साल तक चलाई अपनी हुकुमत को अब मतलब कुछ टैन कि यह सुपबावर कौन थी, यह बहुत ऐह्म ताकष वर कौन थी तो उसी की बारें ये विडियो है कौमे आथ कौन है हम लोग इस वीडियो के जरीज़ जानने के कौहिश करेंगे कि ये कौन थे क्या मामला था और ये ईशा अलयसेलाम के आने से 2000 साल पहने की कुछ बात है तो ये वीडियो का आप लिए आप लिए वीडियो को शेयर जरूर कर दियेगा अपनी जायत अमगों जरूर कर दियेगा और वीडियो को लाइक भी कर लिए तो चलिए आईए जानने कोहिश करते हैं कि कौम एाथ कौन थी? क्या थी? कुछ सचा है? इस वीडियो ज़री हम जानेंगे? वीडियों बढ़े रहे हैं गया इन तक थे ज़ए पहले वीडियो च्टार्ट करते हैं उसके बाद एमसे आपसे बात करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम असलामुलेकम कौम आज, दोस्तो पहाडों की तरह लंबे जिसम रखने वाले लोग जिन्होंने बड़े बड़े खंबों वाले शहर को आबाद किया था लेकिन उन्होंने ऐसा कौन सा गुना किया था जिसकी वज़ा से उन पर अल्लह का अज़ाब नाजल हुआ इस अज़ाब ने तिहास के सबसे ताकतवर कौम को किस तरह तबाहो बर्बाद कर दिया दोस्तों ये वो जमाना था जब तुपान नूह का सेलाब थम चुका था और नूह अल्हिससलाम कष्टी से जमीन पर उतराए थे हज़रत नूह ने अपने तीन बेटों को दुनिया की अलग-अलग अलग अलाकों में भीज दिया ताकि दुनिया में इनसानी आबादी दोबारा फैले हज़रत नूह के बेटे साम अरब की सरजमीन में आकर बस गए जहां उनकी नसल आगे बढ़ी और अरब की सरजमीन में सामी नसल की शुरुआत हुई साम की नसल से एक ताकतवर सरदार की पैदाश हुई जिसका नाम आद था आद अपनी उलादों के साथ अरब के दक्षणी अलाकों में जाकर बस गए इस अलाके को सहरा एहकाफ कहते थी जहां रेट के उंचे और बड़े बड़े ठीले थे आद अपनी उलादों के साथ यहां आकर आबाद हो गए और यहां उसके उलादों में तेरह खांदान आबाद हुए यह लोग कौम आद कहलाएं जिन्हों ने यहां ताकतवर हुकूमत की शुरुआत की और तक्रीबन पंद्रह सो सालों तक यहां आबाद रहे उन्हों इस बंजर जमीन को अपनी महनत और ताकत से हरा भरा बना दिया और यहां खूबसूरत बस्तियां बसाई और यहां खूबसूरत बसाई गौम आद दुनिया की सबसे लंबे और ताकतवर लोग थे उनके ताकत के बारे में कहा जाता है कि वो एक हादसे ही पेड़ को जड़ों से उखार देते थे वो कभी बूड़े नहीं होते थे उनमें एक शक्स हजार साल की उमर पाता था और उन्हें कभी कोई बीमारी ना होती थी कौम आद का जमाना ईसा अलही से दो हजार साल पहले माना जाता है उन्होंने सहरा एहकाफ में पहाड़ों को काड़ कर बहुत खुबसूरत महल बनाए थे और लंबे लंबे खंबों को तराश कर अपनी बस्तियों की खुबसूरती बढ़ाती इसलिए उनको हजार खंबों वाले शहर की कौम भी कहा जाता है जिसकी राजधानी हजरे मौत का इलाका था कौम आद खजूर के बागाद के मालिक थे और खेती बाड़ी करने वाले थे और चटाने काड़ कर बड़ी बड़ी नहरे बनाई थी इस कौम को अगर उस जमाने का सूपर पाउर कहा जाए तो ये गलत नहोगा पुर्तुबी की रिवायत के मताबिक हजरत इबन अबास रदियल्लाहु ताला अन्हो का बयान है कि कौम आद के लंबे कदवाले आदमी पांसो जिरा के होते थे और उनमें सबसे छोटे कद़ का आदमी तीन सो जिरा का होता था याद रहे कि एक जिरा अभी के नाप के हिसाब से तकरीमां डेड़ फिट का बनता है इन तमाम नेमतों और रहमतों के बावजूद कौम आद अल्लह के नाफरमान साबित हुए और दुनिया के माल और दौलत और ताकत वा कुवट ने नाफरमान बना दिया लियाज़ तूफान नूह के बाद कौम आद ही वो कौम थी जो सबसे पहले कुफर और शिर्क में डूब कर बुटों की पुजारी बन गई उनके तीन खास बुट थे जिनके नाम हमूद, हुब और समत थे जिनकी वो पूजा किया करते और उनसे मुरादे मांगते थे शिर्क के साथ बहुत जल्द ही ये लोग जहालत, गुमराही, बेहयाई, जिना और जगड़ा फसाद में पढ़ गए और बुराईयों की तमाम हदों को पार कर दिया लहाजा अल्लह ने कौम आद में से ही एक नेक और सालिह बंदे जिनका नाम हुद अल्हिससलाम था उन्हें नबू अता की ताकि इस भटकी वी कौम को सीधे रास्ते पर लाया जा सके कौम आद के दो खानदान जिनका नाम कल्मान और खलजान था वो कौम के सरदार थे उन्होंने हजरत हूद अल्हिससलाम का सबसे ज़्यादा विरूद किया और आपको तकलीफें पहुँचाए लेकिन आखिरकार खलजान खानदान दावत हक पर एमान ले आए जबकि बाकी बाराख खानदानों ने हजरत हूद अल्हिससलाम का इंकार किया उन्होंने हजरत हूद अल्हिससलाम से कहा कि हम अपने बाप दादा की चाल चलन हरगी जना चोड़ेंगे वो घमंड गुरूर में डूप के और उन्होंने अल्लह को ललका रहा और कहा कि अगर हमसे भी ज़्यादा कोई ताकतवर है तो उसे ले आओ लाज़ा अब कौम आद पर अजब का फैसला करीब था कई दिनों तक एकाफ के अलाके में बारिश ना हुई चश्मे और नहरें सूप गए और हर तरफ सूखा पढ़ने लगा खेत खलियान बरबाद हो गए जमीन बंजर हो गई आद के लोगों के बड़े बड़े बागाद सूख गए जानवर मरने लगे यह तक कि लोग पानी के लिए तरसने लगे जब खाने को कुछ न रहा तो ये लोग कुटे बिल्निया चुहे और मुर्दार जानवरों को खाने लगे लहाज़ा एक काला बादल मंटराता हुआ एकाफ के लाके की तरफ बढ़ा जिस से हर तरफ अंधेरा च्छा गया हुद अलियससलाम ने जब ये मनजर देखा तो समझ गए कि अल्ला का वादा अब करीब है हज़रत हूद अपने मानने वालों को साथ लेकर खतीरा नामी बस्ती की तरफ चल दी जैसे ही हज़रत हूद एकाफ के लाके से निकले अजाब शुरू हो गया काले बादल और काले हो गया और तुफान आ गया एक तेज आंधी चली जिसने सब के दिल दहला गी इस खतरनाक आंधी के सामने हर चीज जमीन पर गिरने लगी हवा के जोकों से قوم आद के बड़े बड़े खंबे गिरने लगे और उनके बड़े बड़े महलों को उड़ा दिया साथ हाथ के लंबे इनसान तिनकों की तरह हवा में उड़ रहे थे हवा उनके सरों को इस से जोर से टकरादी थी कि उनके भेजे निकल कर मुव़ पर लटक जाते थी आंधी का ये अजब इतना खतरनाक था कि हवा आग के गोलों की तरह घरों में घुस गे और उनको उठाकर बाहर फेंक देती अगर आस्मानी किताबों की बात की जाए तो उन किताबों में एकाफ या इर्म के बारे में कोई डीटेल जानकारी नहीं मिलती अलबता पुराने एहद नामों में निफेलियम नामी मखरूब की जानकारी मिलती है जिसका तरजमा आस्मानी किताबों के अलमा के मताबिक बहुती लंबे शरीर के लोग हैं लहाजा ये मुम्किन हो के औल्ड टेश्टामेंट में जिस निफेलियम की जानकारी दी गई हो वो कौम आद ही हो बहराल कौम आद का वो इलाका इस तरह तबाहो बर्बाद हुआ था कि फिर हजारों साल तक इतिहास के पन्नों से आद और उनके इलाके का नाम ही मिट गया और लोग उन्हें सिर्फ एक मिट या अर्बी लोक कहानी समझने लगे लेकिन हजार सालों बाद कौरान मजीद में कौम आद और एहकाफ के इतिहास को दोबारा दोहराया गया ताकि लोग उस कौम की हकीकत को याद रखें अगर आज के जमाने की बात की जाए तो एहकाफ का वो इलाका आज यमन और उमान के इलाकों में धाई लाक स्कुएर मील पर फैला हुआ है जहां आज रेत के सुनसान टीलों के सिवा कुछ भी नहीं है इस सुनसान इलाके की वज़े से अरबी से हजर मौत कहते हैं आसपास के लोगों से लेकर मुसाफिर तक कोई भी इस रेतीले रेगिस्तान के करीब जाना पुसंद नहीं करता साल 1930 में एक ब्रिटिश बर्टन थॉमस ने ये इरादा किया था कि वो हजर मौत या एकाफ के उस इलाके को पार करने वाला दुनिया का पहला इनसान बरेगा लेहाज़ थॉमस ने आसपास के लोगों को साथ लेकर उंट के जरिये इस इलाके का सफर किया था बीट होमस ने लिखा है कि इस सफर के बीच हजर मौत के एक इक इलाके से गुजरते हुए उसने एक खंडर जैसी इमारत देखी लेहाज़ आसपास के लोगों से पूछने पर उसे पता चला कि किसी जमाने में इस जगा इरम नामी एक शहर हुआ करता था जिस पर अल्लह का अजाब आया था अगले 35 सालों तक उन इलाकों में रिसर्च चलती रही इस रिसर्च टीम के एक शक्स जिसका नाम निकुलास कलैप था उसे ये यकीन था कि इन इलाकों में कोई गमशुदा शहर जरूर चुपा है लहाज़ इतिहास के उस गमशुदा शहर की खोज में उसने अपनी पूरी ताकत जोग दी कलैप ने दो-दो हजार साल पुराने यूनानियों के बने हुए नक्ष़ ढूंडे लहाज़ उसे टोमली का बना एक नक्ष़ मिना जिसमे उन इलाकों को दिखाया गया था अब कलैप को यकीन था कि वो अपनी रिसर्च सही जगा पर कर रहा है अपनी कोशिशों और सरकारी मंतरियों से बहुत रिक्वेश्ट के बाद आखरकार कलैप को सेटेलाइट की तस्वीर दे दी गई जिसमें हजरे मौत के इस इलाके के नीचे दबे 2000 साल पुराने पेलर्स, टावर्स, रास्ते और खंबों के होने के निशान मिले जिससे ये अंदाजा लगाया जा सकता था कि इन इलाकों में कोई पुरानी सिविलाजेशन जरूर आबाद हुआ करती थी सवाल ये उठता है कि वो कौन सी हवा थी जिससे कोम आद के इतने लंबे चोड़े लोग तिनके की तरह उड़ गए और उनके बड़े बड़े खंबे और महल तबाह होकर रेट की तरह बिखर गए जदीद साइंस की हवा पर रिसर्च शायद इस सवाल का एक बहतरीन जवाब हो सकता है लरसल साइंस दानों ने विंड फोर्स को अलग अलग दर्जों में तक्सीम किया है क्योंकि हवा की तेजी और शिद्दत इलाकों मौसमों और जगों के हिसाब से अलग अलग होती है इन में सबसे कम फोर्स की हवा लेवल 0 की हवा है और हमारी जमीन की सतह पर मौझूद है जिससे हम पतंग उड़ाते या परिंदे परवाज करते है फोर्स फोर्स की हवा हवा का वो लेवल है जो एक कश्टी में लगाये जाने वाले परते को आसानी से धका दे सकता है इसी तरह फोर्स की हर लेवल के साथ हवा की शिदत बढ़ जाती है रिसर्च के मताबिक हमारी जमीन के मौाबले में दूसरे सेयारों पर चलने वाली हवा बहू तेज जोती है जो रोशनी के रफ़तार का तक्रीबन तीन फीस्द हिस्सा है इस रफ़तार से चलने वाली हवाओं में शायद इनसान के खून के खूलिये तक बिखर जाएंगे हवा के स्पोर्स से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि कौम आद पर आने वाला वो तूफान किस तरह खतरनाक और दिल दहला देने वाला था तो मेरे दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो हम अमीद करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी और वीडियो तो दोस्तों ये तामारा रेक्शन जो हमने देखा बेहतरीन वीडियो थी एक ऐसी कौम अल्दा ने बनाई थी कि जिसने कितने सो साल तक ह्कूमत की लेकिन वो खत्मों इसलिए हो गए क्योंकि वो अल्ला की नाखर्मान होगी कोई भी कौम कोई भी सक्त जो अल्ला की नाखर्मानी करेगा वो दुनिया में हलाक हुजाए खत्म जाएगा उसका नामों निशान दिया लिए आपके जमाने में अगर ये कौम उत्तुरी दुनिया में हुकूमत कर दो हो थी क्योंकि इतने ताकत वह इतने लंबे चौले हजर हजर साथ उम्रे थी और जो एक पेड़ को एक खास से उखार करते सुचे कितनी ताकत वापनी है उनको तो गोले बंदू की दिरोती नहीं वह इसे ही लोगों को मार देते है पुरे में दुनिया में हुकूमत करते हैं एक क्यासी कौम की कौमें हो तो यह वीडियो देखा हम लोगों ने पहत्रीन वीडियों थी है उम्मीद आप लोगों की अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो श्रेक करिएगा तो फिर इंशालाए मिलेंग नेस पूलिए और तक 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 असलाव आने कुम और अक्तु